सो हेलो एवरीवन, सबसे पहले तो बताओ कि आप लोगों में से मेंस किस किस ने लिखा है पहले? एसए का क्या था पहले मार्क्स? 105 था आपका। कोई इसको कर दे। आपका 95। तो क्या लग रहा है आपको कि ऐसा क्यों हो रहा है? किसी के 140 आ रहे हैं, किसी का 100 मार्क्स आ रहे हैं, यही जानने आए हैं। <laughs> ठीक है, आपको यही बताया जाएगा। तो हमारा जो सेशन होगा आज, जो ऐसे वर्कशॉप है वो इस तरह से चलेगा कि फर्स्ट आपका 45 मिनट्स टू 1 आवर्स आपको बताया जाएगा कि आप लोग क्या मिस्टेक कर रहे हो और क्या आपको करना है, ऐसे की अंडरस्टैंडिंग कैसी होनी चाहिए, उसको कैसे आपको हैंडल करना है, राइट। ये सब चीज़ें सारा बताया जाएगा। Then 1 our की आपकी प्रैक्टिस होगी, एक ऐसे आपको दिया जाएगा, उस पर आप ब्रेन स्टॉर्म करोगे, उस पर लिखोगे एंड सेम ऐसे को आज ही डिस्कस किया जाएगा। So this will be our setup for today's class. ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं हम लोग। सबसे पहले the soul of the essay क्या होता है? सोल ऑफ the एसे ये है जो हमारे यूपीएससी सिलेबस में लिखा हुआ है और अल्टीमेटली हम लोग को यही ब्रिंग करना है, राइट। और एग्जैक्टली यही करना है कि candidates may be required to write multiple essays. Already दो एसे पूछ रहे हैं। They will be expected to keep closely to the subjects, very very important. ऐसे टॉपिक्स जो है उसको आपको क्लोजली ही रखना है, कुछ भी नहीं लिख सकते आप। आगे हम लोग और बेटर तरीके से समझेंगे। Then arrange their ideas in the orderly fashion. ये जो एसे के पेपर्स हैं वो जीएस के पेपर से डिफरेंट है। जीएस के पेपर में आप डिसऑर्डरली भी लिखते हो, रैंडम मैनर में भी लिखते हो तो काम चल जाता है। वहाँ पे कितना ज़्यादा फैक्ट्स, कितना ज़्यादा नॉलेज है आपके पास, वो चीज़ मैटर करता है। But how expressive you are, that matters in the essay paper. तो ये ऑर्डरली फैशन में होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। Then right कंसाइजली, कुछ भी नहीं लिखना है। 1000 टू 1200 वर्ड्स आपको मिल रहा है लिखने के लिए, तो इसका मतलब नहीं कि भावना में बह के कुछ भी लिख दिए, टॉपिक भूल के, राइट। तो कंसाइजली आपको लिखना है and effective and exact expression. Finally जो आपका 1000 टू 1200 वर्ड्स में ऐसे बन रहा है वो एग्जैक्टली बताए कि जो टॉपिक आपको दिया गया था वो आपने कवर किया कि नहीं किया और कितने अच्छे से कवर किया, और वही चीज आपको आपकी मार्क्स डिसाइड करती है, right. So two things you will have to remember always in the essay paper. एक तो ये सिलेबस जो 3 लाइन का सिलेबस है, ये चीज हमेशा दिमाग में रहना है कि आपको concisely and to the point essay लिखना है। एंड दूसरा जो एसे का टॉपिक है, Right. So this is clear. Then there are some common doubts. अभी सिचुएशंस इस तरह की बन रही है कि क्या यूपीएससी एसे में क्या करना है, क्या लिखना है, क्या नहीं लिखना है। किसी को 140 आ जा रहा है, 150 आ जा रहा है, किसी को 70 आ जा रहा है, क्या हो रहा है भाई, यही डाउट चल रहा है ना अभी तो। तो आपके कॉमन डाउट्स जो है, सबसे पहले तो ये है कि क्या एसे में बहुत ज़्यादा प्रिपरेशन करने की ज़रूरत है। तो ऑलरेडी जीएस 1 टू 4 आप कर, कर रहे हो, ऑप्शनल हर एक का कुछ ना कुछ है, ऑप्शनल वो कर रहे हो, right. That knowledge is sufficient. But essay में कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें डालनी होती हैं, आपको अपने एसे को यूनिक बनाना है और वो यूनिकनेस आपके पर्सनैलिटी को रिफ्लेक्ट करता है। किसी को पोएम रिसाइट करने बहुत अच्छे से आता है तो वो पोएम लिख के आ जाता है, किसी को स्टोरी टेलिंग बहुत अच्छी आती है तो वो एनेक्डोट लिख के आ जाता है, किसी को कोट्स वो रट सकता है तो वो कोट्स लिख के आ जाता है, राइट। कोई मूवीज बहुत ज़्यादा देखता है तो वो मूवीज से कुछ लिंक करके वहाँ आ सकता है। कोई बहुत ज़्यादा बुक्स पढ़ता है तो वो बुक से उससे रिलेट करके आ सकता है। So there should be uniqueness. तो बहुत ज़्यादा प्रिपरेशन करने की जरूरत नहीं है, already you have sufficient knowledge, but कुछ प्रिपरेशन करने की जरूरत जरूर है। जैसे कुछ एनेक्डोट्स का कंपाइलेशन आपने उठा लिया जिसको प्री पहले से आपने पढ़ के चले गए, वहां पे आपने लिख दिया। कुछ पोएम्स जो आपको याद हो, जिसके, जिसके पास कैपेबिलिटी है ये करने का, कुछ ना कुछ तो होगा ना आपके पास। या तो आप मूवीज देखते हो ज़्यादा, या बुक्स पढ़ते हो, पोएम लिख सकते हो, एनेक्डोट नहीं तो एनेक्डोट तो सब बना सकता है, राइट। तो ये चीज़ कर सकते हो, ये आपको ऐसे अपने एसे को यूनिक बनाना है, ऑर्गेनिक मेथड से चलना है। सो, बहुत ज़्यादा प्रिपरेशन करने की जरूरत नहीं है, बट इतना प्रिपरेशन जरूर करना है कि आपका ऐसे इंट्रोडक्शन थोड़ा यूनिक लगे, मेन बॉडी यूनिक लगे, कंक्लूजन यूनिक लगे थोड़ा सा, right. So that you have to do. ये ऐसे मार्क्स इंप्रूवमेंट प्रोग्राम वाली बुकलेट आप लोग को दिया जाएगा, so you can read that booklet. वहाँ से काफ़ी सारे आपको कोट्स, एनेक्डोट्स और बाकी फैक्ट्स वगैरह मिल जाएंगे, that you can use. Then second doubt आता है कि कितना प्रैक्टिस करें। आज के डेट में विराट कोहली खेल रहा है, विराट कोहली को भी प्रैक्टिस करनी पड़ती है डेली, राइट। सचिन तेंदुलकर जब तक खेल रहा था 18 साल 20 साल, तब तक डेली उन्होंने प्रैक्टिस किया। तो आप ऐसे में 250 मार्क्स का लिख रहे हो, आईएएस बनना चाह रहे हो, तो क्या बिना प्रैक्टिस का हो जाएगा?
है ना। तो कम से कम पाँच सात ऐसे तो आप लिख के जाओ ढंग से, इतने तो करके जाओ। So that much practice is very much required. Then एक आता है कि नीड एक्सीलेंट इंग्लिश और रीजनल लैंग्वेज, क्योंकि कुछ लोगों का रीजनल लैंग्वेज में भी वो लिखते हैं, तो क्या ये बहुत ज़्यादा एक्सीलेंट होना चाहिए ऐसे लिखने के लिए? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर किसी के पास ये डाउट है, किसी के पास ये ये चीज़ है कि हम मेरा इंग्लिश बहुत ज़्यादा अच्छा होना चाहिए, मेरा हिंदी बहुत अच्छा होना चाहिए, फ्लावरी लैंग्वेज में लिखा होना चाहिए, तो ये सब बिल्कुल गलत है। आपको ग्रामेटिकली करेक्ट लिखना है, जिस भी लैंग्वेज में आप लिख रहे हो। सिंपल सेंटेंसेस में आप लिख सकते हो, स्मॉल स्मॉल सेंटेंसेस आपको बना बना के लिखने हैं, इंटरलिंकेजेस कर करके लिखने हैं, right. So that is there. Then आता है कि how many quotes will be sufficient, कि कोई अब बंदा ऐसा हो सकता है जो कोट्स लिखने में बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है, तो क्या वो दस कोट्स लिख के आ जाए एक ऐसे में? क्या कितना कोट्स होने चाहिए? तो अगर आप देखो, सबसे पहली बात तो समझो कि कोट्स लिखने में सब कोई कंफर्टेबल नहीं होता है, सब कोई एग्जैक्ट मीनिंग नहीं याद कर, एग्जैक्ट वर्डिंग नहीं याद कर सकते। तो जो कर सकते हैं उनके लिए three four quotes in essay is more than sufficient, इससे ज़्यादा आपको एफर्ट नहीं डालना। और जो नहीं कर सकते, एग्जैक्ट वर्बेटिज्म नहीं आप लिख सकते, वो आप थॉट की तरह लिख सकते हो, राइट right, कि इनका ये थॉट है, महात्मा गांधी जी का ये थॉट है और उनका ये कहना है, अपने लैंग्वेज में आपने एक्सप्लेन कर दिया, राइट right. तो ये चीज़ है, बहुत ज़्यादा एक्सेस करने की जरूरत नहीं है। एक्स एसे पेपर में किसी भी चीज़ को एक्सेस करोगे तो कम नंबर आएंगे, बैलेंस बना के चलना रहता है, right. Then another doubt is point format में लिखें कि पैराग्राफ फॉर्मेट में लिखें, किसमें लिखना चाहिए? पैराग्राफ फॉर्मेट में। पॉइंट फॉर्मेट में आपका जीएस का आंसर चलेगा, जीएस का आंसर वाला मत अप्लाई करना एसे वाले पेपर में। Essay paper is a subjective paper और यहाँ पे आपको ऑब्जेक्टिव नेचर का नहीं दिखाना है, राइट। आपको हमेशा पैराग्राफ फॉर्मेट में ही लिखना है, there should not be any doubt on this. और छोटे छोटे पैराग्राफ में लिखना है, जैसे पैराग्राफ में आपने लिखा तो पूरा पूरा पेज का एक पैराग्राफ नहीं बना देना, कौन पढ़ेगा ये? आप कोई एग्जाम दे रहा है यूपीएससी एग्जाम, तो आपको चाहिए कि आप एग्जामिनर को जो है ना उनके लिए आसान करो चीजों को, राइट। तो उनके लिए जब आसान तभी होगा जब आप छोटे-छोटे पैराग्राफ्स में लिखोगे, वन आइडिया वन पैराग्राफ, तो तीन-तीन पैराग्राफ का आप बना सकते हो। अगर आपकी हैंडराइटिंग बहुत बड़ी है तो फिर आप दो पैराग्राफ का एक, एक पेज में लिख सकते हो, या बहुत छोटी है तो फिर चार पैराग्राफ लिख सकते हो। ऑन एन एवरेज अगर एवरेज हैंडराइटिंग है तो तीन-तीन पैराग्राफ आप बना लो एक पेज में, राइट। और एवरेज का मतलब है कि लाइक 100 टू 120 वर्ड्स आप एक पेज में लिख रहे हो। इससे ज़्यादा अगर लिख रहे हो, 150, 160 वर्ड लिख रहे हो तो और पैराग्राफ बनाओ, चार पैराग्राफ बनाओ। और इससे कम लिख रहे हो, 70-80 वर्ड्स ही लिख रहे हो तो फिर दो पैराग्राफ में काम चल जाएगा। तो ऑन एन एवरेज 100 टू 120 वर्ड्स ही लोग लिखते हैं। तो आप कोशिश करो कि हर एक पेज में आप तीन पैराग्राफ बनाओ और इन पैराग्राफ को आपको लिंक करना है। बॉक्सेज में काम नहीं चलेगा, ये बॉक्स, दूसरा अनदर बॉक्स, तीसरा अनदर बॉक्स, इस पर ये पैराग्राफ्स लिंक होने चाहिए एक दूसरे के साथ। और इसमें आप कीवर्ड्स यूज करोगे, देयरफॉर, हेंस, मोर ओवर, ये सब कीवर्ड्स जो भी होते हैं, या लैंग्वेज बना के यूज कर सकते हो कि we have seen this, now we will see this, right. Then long paragraph या short paragraph that has been covered. Then एक और डाउट आता है कि ड्रॉ डायग्राम्स, मैप, फिगर्स, ये सब करें कि नहीं करें ऐसे में, क्योंकि मेरा डायग्राम तो बहुत अच्छा है, जीएस में हम लोग, हम बहुत अच्छा स्कोर कर रहे हैं, बहुत अच्छे अच्छे डायग्राम्स बना के। ऐसे में आपको डायग्राम्स और मैप्स, फिगर्स किसी भी चीज़ की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप करते हो ये एक्सेस करोगे, हो सकता है कि छोटा सा डायग्राम काम चल भी जाए, बट ये ज़्यादा करोगे ना तो मार्क्स आपके रिड्यूस होंगे। ऐसे ही जो सब्जेक्टिव पेपर, इसको ऑब्जेक्टिव मत बनाओ, right. So diagrams, maps, figures, ये सब चीज़ आपको नहीं बनाना है ऐसे में। वहां पे आपका लैंग्वेज स्किल्स चेक, चेक हो रहा है, राइट। देन अनदर इज कि हैंडराइटिंग कैसा होना चाहिए। ये सब कॉमन डाउट्स बार बार आते रहते हैं स्टूडेंट की तरफ से, इसलिए एक ही बार समझ लो कि हैंडराइटिंग क्या बहुत अच्छी होनी चाहिए। देखो अच्छी हैंडराइटिंग वाले को सब जगह फायदा तो है ही, बट आप अपना हैंडराइटिंग लेजिबल बना के रखो, पढ़ने में कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। इतना साफ लिख दो कि उसको पढ़ाए कोई दिक्कत नहीं है, that is sufficient and right.
Then there is another question कि सब हेडिंग्स कितने होने चाहिए। एक तो इंट्रोडक्शन में आप कोई सब हेडिंग नहीं लिखोगे, कंक्लूजन में आपके कोई सब हेडिंग्स नहीं आएंगे। सब हेडिंग्स कहाँ पे आते हैं? मेन बॉडी में। तो मेन बॉडी में सब हेडिंग्स आपको नियर अबाउट सेवन टू एट हंड्रेड के आसपास आपको लिखना रहता है, क्योंकि ट्वेल्व हंड्रेड वर्ड्स में आपको लिखना है, वन थाउजेंड टू ट्वेल्व हंड्रेड वर्ड्स में, ठीक है। इसमें से वन फिफ्टी वर्ड्स तो आप इंट्रोडक्शन का लिख दे रहे हो, हंड्रेड वर्ड्स आप कंक्लूजन का लिख दे रहे हो, तो बच कितना जाता है? अराउंड एट हंड्रेड वर्ड्स, राइट। तो एट हंड्रेड वर्ड्स आपका बच जा रहा है, तो इसमें आप पाँच से छह सब हेडिंग से मैक्सिमम से मैक्सिमम, इसे ज़्यादा मत बनाना, इसे ज़्यादा बनेगा भी नहीं, राइट। तो ये, ये चीज़ें हैं। देन अदर क्वेश्चन आता है कि क्या कोट्स थॉट्स अदर लैंग्वेज में लिख सकते हैं कि नहीं। जैसे आप तो लेट सपोज कि आप इंग्लिश लैंग्वेज में लिख रहे हो ऐसे, तो क्या हिंदी डाल सकते हो, क्या उड़िया डाल सकते हो, क्या बांग्ला डाल सकते हो? क्या लगता है आपको डालना चाहिए?
पर इंग्लिश।
आप डाल सकते हो, बिल्कुल डाल सकते हो, बट उसको इंग्लिश में आपको ट्रांसलेट करना पड़ेगा, साथ ही साथ उसको एसे के साथ लिंक करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि आपने बस अदर लैंग्वेज में डाल दिया और अब, अ, वहां उसके आगे निकल गए, उसको कुछ नहीं किया, राइट। सो अगर कोट्स थॉट्स अदर लैंग्वेज में लिख रहे हो, अदर स्क्रिप्ट में लिख रहे हो, तो उसको ट्रांसलेट करके इंग्लिश लैंग्वेज में करोगे। अगर आप इंग्लिश में लिख रहे हो, हिंदी में लिख रहे हो तो हिंदी में करोगे, जिस भी लैंग्वेज में लिख रहे हो उस लैंग्वेज में करोगे, राइट। देन कितना अंडरलाइन होना चाहिए, ये भी आता है, पता चलता है कि पूरा का पूरा पेज भर दिया। अब इमोशनल हो जाते हैं स्टूडेंट्स, उनको लगता है उन्होंने जितना सारा पॉइंट्स लिखा सब तो इंपॉर्टेंट ही है, तो रगड़ दो सब, right. Not more than ten to fifteen percent, इससे ज़्यादा अगर आप कर रहे हो ten to fifteen percent of the page, one twenty words अगर लिख रहे हो तो दस पंद्रह वर्ड से ज़्यादा आप अंडरलाइन मत करो। इससे ज़्यादा अगर आप करोगे तो वो एक्सेसिव, वो फिर अंडरलाइन नहीं रह जाएगा, फिर वो हाईलाइट कहाँ कर रहा है, फिर तो वो चीज़ हाईलाइट हो जाएंगे जो आपने हाईलाइट नहीं किया, राइट। तो एक्सेसिव मत करो इसको अंडरलाइन, ठीक है। इसमें कोई डाउट है? यही सब कॉमन डाउट आते रहते हैं लोगों के।
देन देख लेते हैं कि what are some dos and what are some don'ts in essay. क्यों मीन्स कम नंबर आ जाते हैं, मीन्स कुछ तो कर रहे होगे ना। यूपीएससी एग्जाम में, सेमी एग्जाम में कुछ लोगों के ज्यादा नंबर आ रहे हैं, कुछ लोगों के कम आ रहे हैं, तो कुछ तो जिसके नहीं आ रहे हैं वो कुछ तो ऐसा कर दे रहे होंगे जो नहीं करना चाहिए था, या कुछ ऐसा नहीं कर रहे होंगे जो कि करना चाहिए था, है ना। तो सबसे पहले तो small sentences and grammatically correct होना चाहिए। आप लोग क्या करते हो कि बड़ा बड़ा सेंटेंसेस लिखते हो, पांच पांच लाइन का एक सेंटेंस बन रहा है, सांस फूल जाएगी उसकी पढ़ने में। तो आपको छोटे छोटे सेंटेंसेस बनाने हैं। छोटे सेंटेंसेस में आपका लैंग्वेज टेस्ट हो सकता है, राइट। तो बड़ा बड़ा सेंटेंस बना के इम्प्रेस करने का कोशिश मत करो कि पांच, ये पांच लाइन में छह लाइन में आप सेंटेंसेस बना रहे हो, एक एक सेंटेंस, एक एक पैराग्राफ में एक सेंटेंस आ रहा है। तो that is very bad way of writing. आप इतने बड़े स्कॉलर नहीं हो गए हो कि आपका कोई कि कहीं पर आप एडिटोरियल लिख रहे हो और आपका एडिटोरियल सब लोग बैठ के पढ़ेगा। हिंदू में बड़े बड़े अभी आते हैं तो हम लोग तो बैठते ही पढ़ते हैं, वो लोग स्कॉलर हैं भाई। यहाँ पे तो आपको चेक किया जा रहा है कि आप इस एग्जाम के लिए एलिजिबल हो कि नहीं हो, तो उनके लिए काम आसान करके दो, छोटे छोटे सेंटेंसेस में ग्रामेटिकली करेक्ट होना चाहिए, फ्लावरी लैंग्वेज की कोई जरूरत नहीं है। Then connect introduction, main body and conclusion. आपने कुछ एनेक्डोट लिखा, आपने कुछ थॉट्स लिखे इंट्रोडक्शन में, उसको ट्राई करो कि कुछ मेन बॉडी में कनेक्ट कर दें, कुछ इंट्रो कंक्लूजन में कनेक्ट कर दें, राइट। इससे क्या होगा ना कि कंप्लीट साइकिल बनता रहेगा। ये आपके थॉट्स को प्रोपेगेट करेगा, ये दिखाएगा कि आपके थॉट्स जो हैं वो क्लोजली लिंक्ड है, right. So this should be done. This is most important. Read essay topic frequently. दो चीजें एसे के एग्जाम के अंदर जो आपको ध्यान रखनी है, एक तो सिलेबस जो तीन चार लाइन की सिलेबस है कि आपको एग्जैक्टली टू द टॉपिक लिखना है, और दूसरा लोग पढ़ लेते हैं ऐसे टॉपिक और फिर स्टूडेंट भूल जाते हैं टॉपिक क्या था। बारह सौ वर्ड लिख के तो आ गया, लेकिन फिर नंबर आते हैं पैंतीस नंबर, चालीस नंबर एक ऐसे में, क्योंकि वो भूल गए कि करना क्या था। अभी आगे पढ़ेंगे हम लोग, देखेंगे कि कैसे भूल जाते हैं। आधा टॉपिक को कवर करेंगे, कंप्लीट टॉपिक को आपको कवर करना है, इसीलिए आपको ऐसे बार बार एक पेज में एक पढ़, लिखने के बाद फिर एक बार पढ़ लो, ऐसे ऐसे टॉपिक एक बार पढ़ लो, कितना समय लगेगा? फर्स्ट टाइम ही तो ज़्यादा समय लग रहा है, उसके बाद तो दो चार सेकंड में पढ़ लोगे। तो उससे क्या होगा कि आपका माइंड कांस्टेंट रहेगा, उसी को आप वहीं पे आपको लिखना है, जो ऐसे टॉपिक पूछ रही है एग्जैक्टली उसको कवर करना है, राइट। अगर कोट्स लिख रहे हो तो उसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करो, ऐसा नहीं हो कि आपने कोट्स लिख दिया और बस आप आगे बढ़ गए कि अब उनका हमने तो लिख दिया भाई, हमने जो रट के लाया था हम तो अपना लिख दिया, अपना काम कर दिए। अब उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि अब वो समझे, उनको जैसे समझना है गूगल करके समझना है, जैसे समझना है वो समझे। उसको कनेक्ट तो करो टॉपिक के साथ थोड़ा सा, एक दो लाइन के अंदर, नहीं तो क्या फायदा है फिर, समझ रहे हो बात? ये चीज करो। देन अगर आप कोई बुक वगैरह पढ़ते हो एंड उस वो बुक में है कि कोई यूनिक आइडियाज हैं, बहुत सारे बुक्स हैं, एंथ्रोपोलॉजी वाले तो काफ़ी सारे बुक्स पढ़ते हैं एंड अदर अदर भी आपका कोई हॉबी है तो आप बहुत सारे बुक्स पढ़ते हो, तो आप अगर कोई यूनिक बुक पढ़ते हो तो उसका बुक का नाम प्लस ऑथर और वो आइडियाज आप लिख सकते हो। ये आइडियाज जो होना चाहिए वो ऐसे टॉपिक से लिंक होना चाहिए, तभी तो आप लिखोगे उसको। ऐसा नहीं ज़बरदस्ती कि हमने बुक पढ़ ली है पांच तो अब आए चाहे नहीं आए इसको डाल के आना है, तो वो बैकफायर कर जाएगी, राइट। तो अगर आप कुछ यूनिक कर रहे हो, आप मीन्स ऑलरेडी आपके पास ये टैलेंट है, अगर आप कोई बुक पढ़ रहे हो तो वहां से कुछ नॉलेज आपने गेन किया होगा और ये नॉलेज अगर इसमें काम आ रहा है, आपके ऐसे में लिखने में काम आ रहा है, तो उसका यूज करो। And definitely you can write the name of the book as well as its author, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देन द मोस्ट इंपॉर्टेंट जो चीज ऐसे में होना चाहिए दैट इज इट्स फ्लो। और किस तरह का flow? Language flow as well as logical flow, कि कैसे क्रोनोलॉजी में आप कुछ सोच रहे हो और उसको प्रेजेंट कर रहे हो। एंड लैंग्वेज फ्लो कैसे बनाएंगे? कनेक्ट करोगे, जैसे एस्पेक्ट होगा मेन बॉडी में पांच से छह डिफरेंट डिफरेंट एस्पेक्ट्स होगा, मैक्रो स्ट्रक्चरिंग जो हम लोग करेंगे तो समझ रहे हो कि नहीं, उस एस्पेक्ट्स को लैंग्वेज से कनेक्ट करो कि we have seen this till now, now we will see this. ये लैंग्वेज फ्लो होता है। एक पैराग्राफ को दूसरे पैराग्राफ से कनेक्ट करके लिखो, ये लैंग्वेज बना के लिख सकते हो या कीवर्ड से लिख सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से language flow and logical flow is सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट है ना वो चीज है, यही चीज है। आप अगर बेटर एग्जांपल्स नहीं भी लिख रहे हो, आप अगर बेटर फैक्ट्स और डाटा नहीं भी लिख रहे हो, लेकिन लैंग्वेज फ्लो और लॉजिकल फ्लो अगर आप दिखा रहे हो तो you will get very good marks in essay. ये सबसे ज्यादा चीज इंपॉर्टेंट है।
right. Then critical thinking, एक एनी ऐसे टॉपिक आपको दिया जा रहा है तो उस टॉपिक को आप कितने डायमेंशन से, कितने एस्पेक्ट से सोच सकते हो, राइट। और ये क्रिटिकल थिंकिंग क्या करता है कि आपके एसे में यूनिकनेस लाता है, वहां पे आपकी पर्सनैलिटी झलकती है कि आप क्या आदमी हो, आपको क्यों ias बनाना चाहिए और क्यों उसको 150 नंबर देना चाहिए ताकि आप ias बन जाओ, right. So this critical thinking will be very much important. और इसमें क्रिटिकली आपको थिंक करना है ऐसे टॉपिक को कि कितना कितना अदर अदर एस्पेक्ट्स में हम कैसे ऐसे को टॉपिक को हम डील कर सकते हैं, right. Then the if you are writing organic essay with the original thinking, तो it will be rewarded, definitely it will be rewarded. Then कि वही घिसा पिटा चीज जो बाकी सब लिखते हैं, ठीक है, तो अगर वही चीज लिखोगे तो वो रिपीटेटिव, आप सोचो आपने तो एक ऐसे लिख के आया, लेकिन उनको यही चीज हजार लोगों का चेक करना है, 2000 लोगों का चेक करना है, तो आपका ऐसे कैसे डिफरेंट है, तो क्या यूनिकनेस है? वो ऑर्गेनिक चीज अगर आप अपने ऐसे में ला पा रहे हो तो यू विल बी रिवार्डेड, ये डेफिनेट है, राइट। तो ये ऑर्गेनिक थिंकिंग क्या करना है। Then we will see what are some don'ts जो कि ऐसे टॉपिक में नहीं करना चाहिए। That is, आप लोग जीएस पेपर का प्रिपरेशन करते हो, जीएस 1 2 3 4, बहुत सारे डाटा, फैक्ट्स, एग्जांपल्स वगैरह कलेक्ट हो जाते हैं, क्योंकि आपको पता है कि जीएस 1 2 3 4 में उसी से नंबर आ रहे हैं, एटलीस्ट जीएस 2 3 में तो आ ही रहा है। जितना ज़्यादा फैक्ट्स, एग्जांपल्स, डाटा वगैरह लिखे, यही तो बाकी आंसर राइटिंग में जब सिखाते हैं तो यही तो सिखाते हैं कि आप अपने आंसर्स को यूनिक करने के लिए एक्स्ट्रा चीज डालो, राइट। और जब लोग ऐसे लिखते हैं तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम यही देखा जाता है कि अब उनको सारा फैक्ट्स डालना है, सारी डाटा डालनी है। गवर्नमेंट स्कीम्स लिखा तो एजुकेशन से रिलेटेड जितना स्कीम्स जानते हैं सब लिख दिया, हेल्थ से रिलेटेड जितना स्कीम्स जानते हैं सब लिख दिया, उनको दिखाने के लिए अपना नॉलेज एग्जामिनर को, right. So that is very bad practice. इससे सैलोनेस पता चलता है आपका। और आप खुद सोचो कि एक पेज में सिर्फ डाटा फैक्ट्स लिखा रहेगा, आप खुद ही नहीं पढ़ोगे, वो क्यों पढ़ेगा? और उसको अगर आपने एसे में ही बोर कर दिया, आपने अपने इतना ज़्यादा डाटा फैक्ट्स एग्जाम्पल डाल दिया, तो वो क्यों पढ़ेगा आपका एसे? और अगर नहीं पढ़ेगा तो वो बिलो एवरेज क्यों मार्क्स नहीं देगा?
समझ रहे हो? तो एक्सेसिव करने की जरूरत नहीं है, जितना ज-, कम, जितना जरूरत है उतना ही। अब रिपोर्ट डाल रहे हैं तो रिपोर्ट, रिपोर्ट ही डाले जा रहे हैं, according to this, according to this, according to this, है ना? ये करते हो कि नहीं करते हो? करते हैं लोग, स्टूडेंट। अभी आप ही लोग ऐसे लिखोगे ना तो दिखता रहता है उसमें, इसलिए पहले से बता दे रहा है। ये चीजें हैं कि जितना डाटा फैक्ट्स ये जो है वो चीज नहीं आनी चाहिए। देन कुछ लोगों का है कि थिंकर्स उन्होंने बहुत ज़्यादा पढ़ा है, पॉलिटिकल साइंस वाले, अब उनको अरिस्टोटल भी पता है, सोक्रेट्स भी पता है, प्लेटो भी पता है, जे एस मिल भी पता है, और पता नहीं क्या क्या पता है। 20 30 30 40 थिंकर्स तो पढ़ ही लेते हैं हम लोग ऑप्शनल में। तो अब जब वो लिखेंगे पॉलिटिकल साइंस वाले तो वो, वो क्या करेंगे, 10 थिंकर्स का नाम लिख देंगे ऐसे में। इकोनॉमी वाले ऐसे ही लिख देंगे, सोशियोलॉजी वाले क्या करेंगे, 5-10 थिंकर का नाम डाल देंगे। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन वाले कहाँ छोड़ने वाले हैं, वो वेबर लिखेंगे, चेस्टर बर्नार्ड लिखेंगे और क्या क्या नहीं लिखेंगे। तो ये टेक्निकल पेपर नहीं है, एस ऑप्शनल पेपर आपको अलग से दिया गया है भाई, ये ऐसे पेपर थिंकर लिखने के लिए नहीं दिया गया है। तो अगर आप थिंकर्स का यूज करते हो तो not more than 3 to 4, और ये भी अगर आपको लिखना है तो कोशिश करो कि अलग-अलग डायमेंशन, अलग-अलग सब्जेक्ट्स के थिंकर लिखे। एक इकोनॉमी का लिख दिया, एक, अ, फिलोसफी वाला लिख दिया, एक पॉलिटिकल साइंस का लिख दिया, सफिशिएंट है। एक्सेसिव मत करो, आपको पता है, उनको पता लग जाता है कि आपके आंसर देख के पता, आंसर देख के पता चल जाएगा कि आपका ऑप्शनल क्या है, इकोनॉमी है या पॉलिटिकल साइंस या पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है, क्या है। तो वो चीज़ मत रिफ्लेक्ट करवाओ इधर। Essay is a general studies paper, यहाँ जनरलाइज लिखो आंसर्स ऐसे, right. So do not make it technical और एकेडमिक इन नेचर। और सोचो कि कहीं ऐसे, अ, टीचर एग्जामिनर के पास पहुंच गया जिसके पास ये नॉलेज ही नहीं है, इन, इन सब थिंकर को वो जानता ही नहीं है, तो he will feel educationally backward. नहीं, and if you are letting examiner feel educationally backward, तो वो आपको मार्क्स क्यों देगा? क्योंकि वो 60 साल का बंदा है यार, 60-65 साल का, उसको पता है, उसको लग रहा है कि उसने लाइफ में सब कुछ जान रहा है वो, उसको आप ऐसे ऐसा लिख के दे रहे हो जिसमें उसको फील आ रहा है कि वो कुछ नहीं जान रहा, वो क्यों मार्क्स देगा आपको? Do not do it excessively. 2-3 से ज्यादा लिखो, वो भी अलग-अलग डायमेंशन में लिखो। अगर आपका पर्सनैलिटी ऐसा होना चाहिए ना कि मल्टी डायमेंशनल पर्सनैलिटी, आपको मल्टी चीज पता है। जब आईएएस बनोगे तो अलग-अलग फील्ड के अलग-अलग प्रॉब्लम्स आपके पास आएंगे, उसको सॉल्व करने का कैपेसिटी होना चाहिए, राइट। तो रिफ्लेक्ट दैट थिंग। कुछ लोगों का इंग्लिश होता है शशि थरूर वाला, और वो सोचते हैं कि हम शशि थरूर वाला इंग्लिश लिख देंगे तो एकदम मस्त 160 तो कहीं नहीं गया, और उनके ही सबसे पहले 20 नंबर आते हैं। ये 70 75 80 वाले जो रेंज होते हैं ना, इसमें जो नंबर आते हैं वो इस तरह से यही प्रॉब्लम होता है उनके में। फ्लावरी लैंग्वेज वहाँ पे दिखाने का मत कोशिश करो। फ्लावरी लैंग्वेज जो है वो अपना पोएट्स वगैरह जो भी है आपकी पर्सनैलिटी अलग से बुक छाप लो, उसका कोई दिक्कत नहीं है। इसमें एसे पेपर में ये सब लैंग्वेजेस मत करो, सिंपल सेंटेंसेज में लिख सकते हो आप। देखो सिंपल सेंटेंसेज में भी लिखोगे ना तो आपके जो चॉइस ऑफ वर्ड्स हैं वो थोड़ा सा डिफरेंट होगा, जिसको ज़्यादा इंग्लिश आती है वो थोड़ा सा डिफरेंट होगा, थोड़ा सा वो ऑलरेडी बेटर हो जाएगा। एक्सेसिवली उसको ज़्यादा करने का मत कोशिश करो। Essay is not about flowery language. Then एक आता है बाइपोलर एसे। बाइपोलर एसे क्या होता है कि एक ऐसे टॉपिक दिया गया, उसके फॉरवर्ड लिख दिए 7-8 पॉइंट, उसके अगेंस्ट लिख दिए 7-8 पॉइंट, कंक्लूजन लिख दिए, आगे चले खुश कि हमने तो मल्टी डायमेंशनल पॉइंट्स लिखे हैं, एकदम मजा आ जाएगा एग्जामिनर को, इतने तो ज्ञान भी नहीं होंगे उसके। That is very bad practice. 5-6 aspects आपको कवर करने पड़ेंगे अच्छे एसे लिखने के लिए। अब क्या इंडिया 50 गोल्ड मेडल जीत सकता है ओलंपिक में? अब इसका क्या करते हैं लोग, 4 लिख दिया, हाँ जीत सकता है 50 गोल्ड, फिर लिख दिया कि नहीं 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 जीत सकता, और फिर लिख दिया कि हाँ क्या होना चाहिए, कैसे जीत सकता है, वे फॉरवर्ड लिख दिया और लिख के आ गए। That is bipolar essay. अगर बाइपोलर एसे आप लिखोगे तो फिर खराब मार्क्स आएंगे ही आएंगे। अभी हम लोग सीखेंगे कि कैसे आपको मल्टीपल एस्पेक्ट्स में, मल्टीपल डायमेंशंस में लिखने हैं, राइट। Then irrelevant content बहुत ज़्यादा होता है। डिफिनेशन, ग्लोबलाइजेशन अगर टर्म दिख दिया तो ग्लोबलाइजेशन डिफाइन कर दिए, इंक्लूसिव डेवलपमेंट अगर टर्म दिख गया तो इंक्लूसिव डेवलपमेंट डिफाइन कर दिए। तो नहीं पूछा जा रहा है। अगर कुछ इंपॉर्टेंट टर्म ऐसा है जो कि नहीं है आ, मतलब कॉमन नॉलेज में, राइट, तो उसको क्या आप ग्लोबलाइजेशन बता के करोगे एग्जामिनर को कि आपको ग्लोबलाइजेशन आता है, ऑलरेडी ये टॉपिक है जीएस पेपर 1 में, वहां पे आप दिखाओ, राइट। तो ये, ये चीज नहीं करने की जरूरत होती है। जो ऐसा टर्म्स है, जो यूनिक टर्म्स है, जो नहीं आ रहा है तो उसको डेफिनेटली आप डिफाइन करो, राइट। बट जो सिंपल सी टर्म्स है, वो चीज़ है, तो उसको करने की globalization, inclusive development, all these terms do not need definitions in the essay paper.
है ना। देन हिस्टोरिकल एस्पेक्ट्स, पहले एंशिएंट में जाएंगे, फिर मेडिवल में आएंगे, फिर मॉडर्न में जाएंगे। अगर मीन्स प्रधानमंत्री के बारे में कुछ लिखना है तो उनके पास्ट में जाएंगे, वहां से खींच के लाएंगे। लग रहा है कि वन ट्वेल्व, ट्वेल्व हंड्रेड वर्ड्स इनको इसी के लिए दिया गया। So these are very bad practices which you should avoid in writing essay, right? Irrelevant content मत लिखो, टू द पॉइंट एसे आपको लिखने की जरूरत है। आप मान के चलो कि सफिशिएंट नॉलेज है एग्जामिनर के पास आपका कॉपी चेक करने के लिए। डू नॉट डाउट UPSC, ठीक है। देन अनदर थिंग इज कि अननेसेसरी कंट्रोवर्सीज लोग क्रिएट करते हैं एसे के अंदर। कुछ हिंदू मुस्लिम डिबेट उठा दिया, इजराइल पैलेस्टाइन वाला डिबेट उठा दिया, है ना, होता है ना ऐसे कि कुछ टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं और एग्जाम्पल क्रिएट करने के लिए ऐसा डिबेट उठा दे रहा है ऐसे में, अब एक पेज वो डिबेट लिख दिया, right. So that is very bad practice. ये करोगे तो डेफिनेटली ऐसे में कम नंबर आएंगे, राइट। ये सब चीज अब मुस्लिम, मुस्लिम वर्सेज हिंदूज वाला डिबेट, गीता वर्सेज कुरान वाला डिबेट, ये सब चीज उठाने की जरूरत नहीं है, अननेसेसरी। आपसे कुछ ही चीज का क्रिटिसिज्म पूछा जाएगा तब आप लिखोगे, राइट। देन अनदर थिंग जो बहुत ज्यादा देखा जाता है वो है कि people start with disturbing facts. Nirbhaya, uh, case वाला जो है उससे उठा देंगे, एक्सप्लेन कर देंगे उसको 50-60 वर्ड्स में। तो स्टार्टिंग ऑफ द एसे में ही आपने माइंडसेट एग्जामिनर का एकदम नेगेटिव कर दिया, राइट। तो वो किचकिचा जाएगा। आपको डिस्टर्बिंग फैक्ट से नहीं करने हैं। मॉब लिंचिंग का आपने कुछ एक्सप्लेन कर दिया, स्टार्ट कर रहे हो ऐसे उसी टाइम पे। बहुत बार ये देखा जाता है कि वुमेन को के साथ डिस्क्रिमिनेशन, वुमेन से रिलेटेड इशू आता है तो निर्भया पर लिख दिया, एस सी एस टी से कुछ रिलेटेड कुछ लिखा आ जाता है ऐसे तो मॉब लिंचिंग से कुछ लिख दिया। सो ये सब डिस्टर्बिंग फैक्ट से अगर लिखोगे तो अच्छा नहीं जाएगा। ऐसे एग्जामिनर का सोचो ना, आपने लिख तो दिया, आपको वो इवेंट पता है, बट एग्जामिनर जो चेक करेगा ही may get irritated. So do not start. अगर आपको ये फैक्ट्स देने की भी जरूरत है तो किसको नहीं पता है निर्भया केस, वो मेन बॉडी में यूज कर लो। फॉर एग्जाम्पल निर्भया केस इस तरह से लिख दो, राइट। समझ में आ रहा है? तो डिस्टर्बिंग फैक्ट से अब कोई जेनोसाइड, हिटलर का जेनोसाइड से ही स्टार्ट हो जाता है, so that is very disturbing facts, इससे मत स्टार्ट करो, राइट।
देन अब ऐसे में कभी बहुत बार ऐसा होता है, देखने को मिलता है कि कोट्स लिखने के हैं, लेकिन हम तो कोट्स रट ही नहीं सकते, लेकिन हमको लिखना तो है ही। तो honesty is the best policy, ये तो बचपन से हमने याद कर रखी है, तो ये तो हम लिख के ही आएंगे। Democracy is for the people, by the people, of the people, सबको पता है, तो हम ये जरूर लिख के आएंगे डेमोक्रेसी की जहां भी ऐसी आ जाएगी, राइट। तो ये सब करने की ये चीपनेस मत मचाओ, इससे आपका दिख रहा है कि इंटेलेक्चुअल लेवल आपकी कम है, इससे अच्छा मत लिखो ये सब कोट्स। समझ में आ रहा है कि ये सब कोट्स लिखने के बजाय मत लिखो इसको, क्योंकि ये सीधा सीधी रिफ्लेक्ट करवा रहा है कि आप इतने लेजी पर्सनैलिटी हो कि 5-10 कोट्स ढंग के नहीं रट सकते। कल के डेट में आपको आईएएस बनोगे तो बहुत सारे फैक्ट्स आपके जुबान पे होना चाहिए, बहुत सारे फैक्ट्स। कभी भी आपको ये, अ, पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव्स, कोई एमएलए पूछ सकता है कुछ, कोई एमपी कुछ पूछ सकता है, तो आप वो चीज उठा के तो नहीं देखने लग जाओगे पेपर पेन, राइट। तो इतना आपके, अगर आप कोट्स लिख रहे हो तो ढंग का कोट्स रट के जाओ, और अगर नहीं भी रटा रहा है तो कम से कम थॉट्स रट ये रहे और थॉट्स अपने वर्ड्स में लिखो, according to B R Ambedkar this, अपने लैंग्वेज में लिखो, लेकिन ये चीपनेस मत मचाओ, राइट। Then क्या होता है कि लोगों ने लिखा गांधी जी, गांधी जी को इंट्रोडक्शन में भी लिखा, गांधी जी को मेन बॉडी में लाए पहले, फिर एक पेज और लिखा गांधी जी को फिर से लाया, फिर एक दो पेज और लिखा गांधी जी को फिर से लाया, कंक्लूजन में गांधी जी को फिर से लाया। एक एसे में 4 बार 5 बार गांधी जी आ गए। एग्जामिनर को क्या लगेगा? क्या वो इंप्रेस होगा कभी? क्या वो होगा इंप्रेस? आपने गांधी जी लिख तो दिया, गांधी जी के आइडियाज भी लिख दिए, इतने सारे फिलोसफर हैं, इस-, इतने सारे थिंकर्स हैं, इतने सारे लोगों हैं, ऐसे ही एपीजे अब्दुल कलाम उठाएगा, एपी दो चार ही हैं जिनको लोग जनरली लिखते हैं, गांधी जी हो गए, एपीजे अब्दुल कलाम हो गए, विवेकानंद हो गए, ये सब लोग हैं, ठीक है। इनको जो है एकदम डालते रह गए, एक एक ऐसे में 4 बार 5 बार डाले। एक बार गांधी जी सफिशिएंट, एक बार कलाम इज सफिशिएंट। हाँ, अगर थॉट्स उनका कुछ लिख रहे हो इंट्रोडक्शन में तो इन कंक्लूजन में आप उनको कनेक्ट करने के लिए वो रेफरेंस ले सकते हो वापस से, क्योंकि ये सब चीजें जो है ना ये रिफ्लेक्ट करती है कि you are a lazy person और you have not prepared for the essay paper. और जब उनको रिफ्लेक्ट ही हो जाएगा कि आपने एसे पेपर नहीं प्रिपेयर किया है तो आपको क्यों 150 नंबर देंगे?
उनको तो दिखना चाहिए ना कि आप मेहनत करके आए हो, ये 250 नंबर का एक पेपर है तो इसके लिए आप मेहनत करके आए हो, आप कुछ यूनिक, यूनिक बना रहे हो, आप कुछ ऑर्गेनिक लिख रहे हो, right. So that should not be there. Then कुछ लोग होते हैं लाल सलाम वाले, माओइस्ट टाइप के मेंटेलिटी, राइट, उनको गवर्नमेंट से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। अब वो क्या करेंगे, ज़बरदस्ती गवर्नमेंट का क्रिटिसिज्म ले लेके लाए, उठा उठा के लाते हैं। तुम आप सिस्टम में घुस रहे हो, you are trying going to become the part of government and you are accepting that fact, that's why you have come here to write the exam, right. तो अननेसेसरी क्रिटिसिज्म कि गवर्नमेंट, बीजेपी गवर्नमेंट दिस कर रही है, कांग्रेस गवर्नमेंट ने ये किया, ये सब करने की जरूरत नहीं है। जहां पर जरूरत है वहां पर अच्छे से लैंग्वेज में, एज ए डिप्लोमेटिक लैंग्वेज आप यूज करो और गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज करो, बिल्कुल वो एक्सेप्टेबल है, पर जबरदस्ती गवर्नमेंट को आप क्रिटिसाइज करो, वो दिखाता है कि आप उस सिस्टम में पॉजिटिव चीज देख ही नहीं पा रहे हो, है ना। तो इसको अननेसेसरी क्रिटिसाइज करने की जरूरत नहीं है। देन अनदर जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये बहुत ज़्यादा मिस्टेक्स होता है, लोग फर्स्ट पर्सन सेकंड पर्सन में लिखते हैं, I I I I I have this, I have this, या तो लिखेंगे you, first person second person में, you must have seen this, you must have this. किसको बोल रहे हो आप यू? वो भाई पैंसठ साल का आदमी पड़ा है भाई, उसने पूरा जीवन जी लिया, अब उसको आप क्या सिखा रहे हो आप? So you do not have to write it first person and second person, और आपके पर्सनल लाइफ से उसको कोई मतलब नहीं है, आप बन रहे हो नहीं बन रहे हो कोई मतलब नहीं है उसका, ठीक है। तो आप इसको थर्ड पर्सन में लिखो, one, someone, no one, somebody, इस पर ये, ये सब यूज करो। थर्ड पर्सन में आप लिखो ऐसे को, वो एक कॉमन मास को दिखाता है, ठीक है। आप उस पैंसठ साल के आदमी को ज्ञान मत दो।
ठीक है, तो ये तो हमारा पार्ट हो गया कि क्या करना चाहिए। समझ में आया ना, कोई दिक्कत है? ये सब मिस्टेक्स का होता है ना, लोग करते हैं और यही सब करते हैं ना, तो ड्रास्टिकली रिड्यूस होता है मार्क्स, क्योंकि ये सब अनएक्सक्यूजेबल मार्क्स हैं। ये सब मिस्टेक्स, इसको एक्सक्यूज नहीं कर सकते वो, इसीलिए फिर दे देते हैं 70 नंबर, 80 नंबर। फिर आप बोलोगे कि हमने तो सब लिख के आया था और फिर मेरे नंबर कम आ रहे हैं, राइट। तो यही सब प्रॉब्लम होता है। Then कोई भी ऐसे टॉपिक हो, कोई भी ऐसे टॉपिक हो, उसको कैसे समझोगे, चाहे वो फिलोसफिकल ऐसे हो। फिलोसफिकल ऐसे से तो बहुत डर लग रहा है आप लोग को, है ना, और सारे आपके डर को और ज़्यादा करने के लिए उन्होंने सारे के सारे फिलोसफिकल ऐसे ही पूछना स्टार्ट कर दिया। अब क्या करोगे, क्योंकि उन्होंने देखा कि जब फिलोसफिकल दे-, देते थे और बाकी पेपर भी देते तो फिलोसफिकल कोई लिखता ही नहीं था एक्सेप्ट फिलोसफी के ऑप-, ऑप्शनल वाले। अब तो कोई स्कोप ही नहीं छूटा है, 4 उसमें फिलोसफिकल, 4 इसमें फिलोसफिकल। अब करोगे क्या, कैसे समझोगे इसे टॉपिक और कैसे डील करोगे? So the best strategy to deal any kind of essay, whether it is philosophical or whether it is general type, इस तरह से। सबसे पहले तो उसको कीवर्ड्स को आप आइडेंटिफाई करो कि what are the keywords, और जब तक आप सारे के सारे कीवर्ड्स को जानते नहीं हो तब तक उस एसे को आप नहीं उठाओगे। एक एसे में जब तक आप सारे के सारे कीवर्ड्स नहीं जानते हो तब तक उस एसे को आप नहीं उठाओगे, right. So that is there, keywords identify करो। जैसे कि ये है the misinterpretation and misuse of freedom in India. So what are the keywords? Misinterpretation, misuse, freedom of India. ये तो छोटा सा एसे है तो इसमें 4 कीवर्ड्स हो गए। बड़ा एसे में भी आपको 3-4 कीवर्ड्स ही मिलेंगे टॉपिक में, बड़ा ऐसे टॉपिक में, राइट। और जब ये आपको ऐसे है, चाहे वो फिलोसफिकल एसे हो या जो भी एसे हो, उसमें क्या करने हैं कि आपको कीवर्ड से रिलेटेड क्वेश्चंस फ्रेम करने हैं। आपको बोला गया है ना कि एग्जैक्टली टू द पॉइंट लिखने, ऑर्डरली फैशन में लिखने, इधर उधर नहीं भागने, क्लियरली सिलेबस में लिखा हुआ है, तो कैसे टू द पॉइंट रहोगे? ये वाला ऐसे है टॉपिक है, can capitalism bring inclusive growth, what 5-6 questions you would frame जिससे आप अपने मेन बॉडी को to the point, to the, to this topic रख पाओगे।
अब बहुत सारे लोग तो क्या करेंगे ना, कैपिटलिज्म दिखा, कैपिटलिज्म के बारे में वो जानते हैं तो कैपिटलिज्म के बारे में एक पेज भर दिया। इंक्लूसिव ग्रोथ दिखा, इंक्लूसिव ग्रोथ के बारे में एक पेज भर दिया कि चलो ढाई सौ वर्ड्स तो निकल गए हमारे एक हज़ार में से। So what will be the question, that is very bad practice और फिर बहुत खराब नंबर आते हैं। अगर ये ऐसे आपको पूछा गया है can capitalism bring inclusive growth, तो इस एसे में आप क्या करोगे, क्वेश्चंस फ्रेम करोगे। Frame questions like does capitalism really really brings inclusive growth, क्या सही में कैपिटलिज्म इंक्लूसिव ग्रोथ लाता है, और क्या आपके पास इंटरनेशनल एग्जांपल्स या कुछ भी एग्जांपल्स हैं इसको सॉल्व करने के लिए, राइट right? तो कुछ तो पॉइंट्स आएगा ना इसके अंदर। अगर ये क्वेश्चन होता टेन मार्कर का या फिफ्टीन मार्कर का तो आप लिख के आते कि नहीं आते जीएस पेपर वन में आते हैं ना। तो अगर आप ये क्वेश्चन फ्रेम करोगे तो आप फिर सोच पाओगे और ये क्वेश्चन डायरेक्टली लिंक है कि नहीं इस टॉपिक से। तो अगर आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर, इस क्वेश्चन का आंसर दोगे तो आप इस टॉपिक इस टॉपिक का आंसर कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो ऐसे को, right. Similarly when capitalism does not bring inclusive growth, कब ऐसा सिचुएशन आ जाता है कि कैपिटलिज्म इंक्लूसिव ग्रोथ को नहीं ला पा रहा है? जब लोग मनी माइंडेड हो जाते हैं, जब प्रॉफिट ओरिएंटेड बहुत ज्यादा हो जाते हैं, जब वो जब वो लोग एम्पैथी नहीं होता है, सिंपैथी नहीं होता है, इन ऑल these matters जो है वो कैपिटलिज्म इंक्लूसिव ग्रोथ नहीं कर पाएगा, right. Then you can frame the question where has capitalism brought inclusive growth and where not, क्योंकि जब क्वेश्चन फ्रेम हुआ है तो कहीं ना कहीं इंक्लूसिव ग्रोथ ला रहा होगा। Even USA is not hundred percent capitalist country, क्यों? क्योंकि वहां भी वेलफेयर स्कीम्स चलते हैं, वहां भी ये हेल्थ हेल्थ सेक्टर्स और एजुकेशन सेक्टर में कुछ ना कुछ सब्सिडी दिया जा रहा है, प्रोवाइड किया जा रहा है, right. So can whether where has capitalism brought inclusive growth and where not. क्या इंडिया एकदम परफेक्टली सोशलिस्ट कंट्री है? नहीं है ना। कैपिटलिज्म वाले गुण यहाँ भी है, प्राइवेट सेक्टर का प्रमोट यहाँ भी किया जा रहा है, राइट। सो इंडिया में इंक्लूसिव ग्रोथ तो है। So some section of the some part of the India's thought process, इससे कैपिटलिज्म को जोड़ सकते हो और वहां पे लिख सकते हो कि यहाँ पे इंक्लूसिव ग्रोथ आ रहा है, right. Then how has capitalism brought inclusive growth, जहां जहां भी इंक्लूसिव ग्रोथ लाया है वहां पे कैसे कैसे इन्होंने इंक्लूसिव ग्रोथ लाया। You can think like this. And what should be the reform in capitalism to have inclusive growth. अगर आप इस पांच क्वेश्चंस का मेन बॉडी में आंसर कर रहे हो तो क्या आपका relevant and to the point essay topic नहीं बनेगा ये वाला?
बताओ बनेगा ना? और वही उन्होंने बोला है टू द पॉइंट ऐसे लिखने के लिए। अब ये पांच चीज डिवाइड हो गया, इस पांच के बारे में आप हर एक ऑब्वियसली ये अगर 800 वर्ड मेन बॉडी में लिख रहे हो तो ये obviously two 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 hundred words equally divide नहीं होगा। कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो ज़्यादा वर्ड्स में लिखे जाएंगे, कुछ क्वेश्चंस हो सकता है 50-60 वर्ड में लिखे जाएं, कुछ क्वेश्चंस हो सकता है 300-400 वर्ड्स में भी लिखे जाएं। So that weightage will be changed. But अब आफ्टर ऑल अगर आप ये लोग, लोग ये क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हो, इस क्वेश्चन को आंसर कर रहे हो ऐसे पेपर में, तो आपका एग्जैक्टली टू द पॉइंट ऐसे बनेगा कि नहीं बनेगा? और क्यों नहीं आपको 140 मार्क्स आएगा इसमें, बाकी चीज को अगर आप कर रहे हो तो, जो अभी हमने पढ़ा dos and don'ts. Then there is eagle view. जब हम लोग, हम एज ए ह्यूमन जब हम लोग नीचे होते हैं जमीन पे, तो लेट सपोज कि बगल में पार्क है या बगल बिल्डिंग है, तो हमको क्या दिखता है कि वो पार्क दिख रहा है, वो बिल्डिंग दिख रहा है। लेकिन एक ईगल जो सब आसमान में उड़ रहा है उसको क्या क्या दिख रहा है? उसको पार्क भी दिख रहा है, उसको बिल्डिंग भी दिख रहा है, उसको जिम भी दिख रहा है वो कहीं दूर पे, राइट। उसको नदी अगर होगा वो भी दिखेगा, झरना दिखे वो भी दिखेगा, फॉरेस्ट सब दिखेगा। तो you will have to have eagle view when you are writing essay. Corruption is not only about taking और गिविंग मनी। If someone जिसको 10 बजे आना है और डेली वो 12 बजे आ रहा है, तो he is also a corrupt person. समझ पा रहे हो इस बात को? तो आपको ईगल व्यू रखना है। ईगल व्यू रखोगे तब आप सोच पाओगे कि इसमें other other aspects, other other dimensions कैसे आ सकते हैं, राइट। फॉर एग्जाम्पल कि ये वाला टॉपिक है, the worst form of inequality is to try to make unequal things equal, right. ये टॉपिक है। अब ये बताओ कि इनइक्वलिटी का यहां पे क्या मतलब है, कौन सी इनइक्वलिटी की बात हो रही है?
We can कोई भी इनइक्वालिटी डाल सकते हैं हम, बिटवीन जेंडर्स भी डाल सकते हैं, इकोनॉमिक को भी ले सकते हैं, सोशल इनइक्वालिटी की भी बात कर सकते हैं, बिटवीन नेशंस की भी बात कर सकते हैं।
ठीक है, तो यहां पे हाँ
इक्वल सर्कमस्टेंस।
इक्वल,
Circumstances.
Equal circumstances, कौन कौन सी इक्वलिटी इसमें लिख सकते हो? तो ये क्वेश्चन क्या होता है ना, एग्जाम प्रेशर में जब आप पढ़ते हो तो लगता है कि inequality, inequality is only economic inequality, अब पूरा का पूरा ऐसे इकोनॉमिक इनइक्वलिटी पे लिख के आ जाते हो, ये रिपोर्ट, ये इंडेक्स, ये डाटा, ये facts, all these things you you are writing, और फिर बहुत अच्छा है, आपको लगता है कि हमने बहुत अच्छा आंसर लिखा, और बट आपने सिर्फ एक एस्पेक्ट लिखा, एक नैरो डायमेंशन में ऐसे को लिखा। ये कहाँ पे कह रहा है कि सोशल इनइक्वलिटी नहीं है, पॉलिटिकल इनइक्वलिटी नहीं है, इन्वायरमेंटल इक्वलिटी नहीं है? क्या ये ऐसे टॉपिक कहीं पे कर रहा है, कह रहा है इस बात को? समझ रहे हो कहाँ पे मिस्टेक करते हो आप लोग? वो क्यों नहीं है हो रहा है? क्योंकि ईगल आई व्यू से नहीं देख रहे हो। अगर ईगल व्यू होगा तो आपको दिखेगा कि यहाँ पे economic, social, political, environmental, technological सभी तरह का इनइक्वलिटी लिखाएगा। और अगर आप ये सारे डायमेंशंस लिख के आओगे तो 140 प्लस गारंटीड है। जो सिर्फ इकोनॉमिक इनइक्वलिटी लिख के आएगा उसके 90 नंबर भी गारंटीड है। क्यों नंबर देंगे आपको अगर आप नैरो डायमेंशन को कवर कर रहे हो तो, राइट? सेकेंड टॉपिक, इसको देख के क्या लग रहा है? The world of reality has its limit and the world of imagination is boundless. जैसे ही लोग वर्ल्ड ऑफ इमेजिनेशन देखते हैं वैसे ही उनको खटकता है, दिमाग में आता है, स्ट्राइक करता है कि ये साइंस टेक्नोलॉजी का टॉपिक, ये ऐसे है, यहाँ पे साइंस टेक्नोलॉजी ही पूछा जा रहा है, है ना, ऐसा सोचते हैं लोग। और फिर एस्पिरेंट्स क्या करेंगे, इस ऐसे टॉपिक को साइंस टेक्नोलॉजी का ऐसे बना के पूरा का पूरा ऐसे लिख के आ जाएंगे। But science technology is only one aspect of this topic. क्या आज के डेट में जो डेमोक्रेसी है, क्या आपने इमेजिन किया था कभी? या आज से 500 साल बाद जो डेमोक्रेसी होगी या जो भी सिस्टम, पॉलिटिकल सिस्टम होगा, वो आपने कभी इमेजिन किया है? ठीक है, तो रियलिटी डेमोक्रेसी पॉलिटिकल एस्पेक्ट्स में आ गया। सोशल एस्पेक्ट्स में क्या आप ये इमेजिन कर रहे हो कि कास्ट सिस्टम हमेशा खत्म हो जाएगा? लेकिन उसकी रियलिटी है एक, उसकी एक लिमिट्स है, कितना खत्म होगा। तो ये टॉपिक जो है not only in science and technology but it will go into historical, social, political, सब एक एस्पेक्ट में ये जाएगा। क्या अलेक्जेंडर the great ने ये नहीं सोचा था कि वो वर्ल्ड पे कब्जा कर लेगा?
लेकिन क्या अलेक्जेंडर द ग्रेट वर्ल्ड, पूरे वर्ल्ड पे कब्जा कर पाया? नहीं कर पाया। Because his imagination said that it was the limitless. His imagination, historical aspect में देखोगे तो अलेक्जेंडर का imagination was limitless and he wanted that whole world should be under his rule. But there was the limit, there was some reality. Whole world did not come under his rule. Historical aspects में बनेगा कि नहीं बनेगा टॉपिक? तो आपको ईगल आई व्यू रखना है, अलग-अलग एस्पेक्ट्स में आपको कवर करने हैं टॉपिक्स को। अनलेस एंड अनटिल ये लिखा रहे कि सोशल इनइक्वलिटी, इकोनॉमिक इनइक्वलिटी, तब तो फिर उसी डायमेंशन में कवर होगा, राइट। 2021 में ये क्वेश्चन आया था, hand that rocks the cradle rules the world. Cradle वो लोग वर्ल्ड, वर्ल्ड लोगों ने देखा, एस्पिरेंट्स ने देखा, पूरा का पूरा ऐसे मदरहुड और मदर पे बना के आ गए। Hands that rocks the cradle, पालना तो वही झुलाती है मदर। तो क्या ये ऐसे बोल रहा है कहीं पे मदर लिख रहा है? कोई भी इंसान, कोई भी गवर्नमेंट, कुछ भी अगर जनरेट हो रहा है, कुछ जनरेट कर रही है, तो क्या उसके बारे में ऐसे में नहीं लिखाएगा? लिखाएगा ना। तो आपको ईगल व्यू रखना है। नैरो डायमेंशन में लिख के आओगे ऐसे बहुत खराब नंबर आएंगे। आपको ब्रॉड बनाने हैं ऐसे टॉपिक्स, ऐसे को समझ में आ रहा है? देन अनदर थिंग इज कि ऑटोमेटिकली एस्पिरेंट्स एज्यूम कि इंडिया के बारे में ही पूछा जा रहा है। वर्ल्ड हिस्ट्री हमने तो ज़्यादा पढ़ा नहीं है, वर्ल्ड पॉलिटी हमने तो ज़्यादा पढ़ा नहीं है, तो बाकी का ऐसे नॉलेज भी नहीं है। अब मेनली जो हम लोग G S 1 2 3 4 में पढ़ रहे हैं वो इंडिया के बारे में पढ़ रहे हैं, तो ऑलरेडी एज्यूम कर लेते हैं कि इंडिया के बारे में ही पूछा जा रहा है, हम तो इंडिया के बारे में लिखेंगे। देखो example, how far has democracy in India delivered the goods. यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है वर्ड इंडिया, तो यहाँ पे आपको डेमोक्रेसी इन इंडिया के बारे में ही लिखना है, क्योंकि टू द पॉइंट ऐसे लिखना है, एग्जैक्टली लिखना है। यहाँ पे आपको एग्जैक्टली इंडिया के बारे में ही लिखना है। लेकिन अगर ये ऐसे टॉपिक है, in a democracy we get the leaders we deserve, क्या कहीं पे इसको, इस टॉपिक को सिर्फ इंडिया के, के बारे में लिख के आप जस्टिफाई कर पाओगे? क्या पूरे वर्ल्ड का डेमोक्रेसी जहां पे आज के डेट में मोर देन 60 कंट्रीज हैव डेमोक्रेसी, उनके बारे में कुछ कुछ जरूर नहीं लिखना पड़ेगा? सबके बारे में नहीं, ओवरऑल थोड़ा। यहाँ पे क्या गलती करेंगे लोग, जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी और जितने प्राइम मिनिस्टर्स हुए हैं, जितने प्र-, ये प्रेसिडेंट हुए हैं, इनके बारे में, इंडिया के प्रे-, प्रेसिडेंट के बारे में लिख के आ जाएंगे, बोलेंगे हम बहुत अच्छा आंसर ऐसे लिख के आए हैं, और फिर उनका नंबर आएगा 35।
कहाँ पे लिखा है, कौन समझेगा ये बात कि आपको इसमें सबके बारे में लिखना पड़ेगा, होल डेमोक्रेसी के बारे में लिखना पड़ेगा। समझ में आ रहे हो कहाँ पे गलती कर रहे हो आप लोग? ये सब गलती करते हो इसीलिए खराब नंबर आते हैं। ये सब गलती नहीं करोगे तो क्यों उनको कोई दुश्मनी थोड़ी है आपके से? किसी को 150 दे रहे हैं, किसी को 90 दे रहे हैं, कोई दुश्मनी नहीं है। तो ये सब मिस्टेक्स आप नहीं करोगे। Then जो मोस्ट कॉमन मिस्टेक्स ये होता है कि people read half part of the essay, उसके बारे में लिखना स्टार्ट कर देते हैं। नहीं, आपको पूरा का पूरा एसे इन टोटलिटी पढ़ना है और इन टोटलिटी लिखना है। समझ में आ रहा है? उस टोटल एसे टॉपिक का, कंप्लीट एसे टॉपिक से जो मीनिंग निकल के आ रहा है उस मीनिंग को आपको कवर करना है, राइट? जैसे intolerance is the first sign of inadequate education. अब जैसे ही इंटॉलरेंस वर्ड देखा तो स्टूडेंट्स चालू हो जाते हैं, इंटॉलरेंस बहुत है सोसाइटी के अंदर, इंटॉलरेंस को कम किया जा सकता है, intolerance this, intolerance that, without linking it with the inadequate education. पांच छह एस्पेक्ट्स बनेगा और हर एक में इनएडिक्वेट एजुकेशन ये इंक्लूड होगा। सिर्फ इंटॉलरेंस के बारे में नहीं पूछ रहा आपसे, यहाँ पे बनेगा कि कैसे इंटॉलरेंस को जो है एडुकेट एजुकेशन से ठीक किया जा सकता है। क्या ये जरूरी है कि किसी के पास इन इनएडिक्वेट एजुकेशन है तो वो इंटॉलरेंट ही होगा? जरूरी नहीं है ना कि बहुत सारे गवार लोग भी होते हैं जो पढ़े लिखे नहीं हैं, बट उनका नेचर बिहेवियर बहुत अच्छा होता है, सब चाहते हैं उसको, राइट? वो सबको चाहते हैं, है ना? तो आप कीवर्ड्स को पकड़ के ऐसे मत बना दो पूरा का पूरा, सिर्फ इंटॉलरेंस पकड़ा और इंटॉलरेंस को उठा के ऐसे बना दिया विदाउट थिंकिंग कि ये इनएडिक्वेट एजुकेशन के बारे में पूछ रहा। Then we overestimate how much we understand the world and underestimate the role of chance in the event. Aspirants क्या करते हैं, we overestimate how much we understand the world. वाह, इसके बारे में तो सबको पता है, भर भर के लिखेंगे, भर भर के लिखेंगे, पूरा का पूरा 1200 वर्ड लिख के आए और इस चीज को भूल गए। We underestimate the role of chance. When we are overestimating something, when जब ये जो है और अंडरएस्टिमेट कर रहे हैं रोल ऑफ चांस, इस पार्ट को आप भूल जाते हो। जब आपने 50% ही एसे को कवर किया तो 50% ही मार्क्स तो पाओगे।
नहीं, तो पूरा टोटलिटी में देखना है। यहाँ पे आपको देखना है कि हम किस तरह से अपन खुद जो जानते हैं उसको ओवर एस्टिमेट कर देते हैं, लेकिन चांस तो हम बिल्कुल भूल ही जा रहे हैं। आज एम एस धोनी जिस मुकाम पे पहुंचा है, that was role of chance also. या आज इसरो जिस मुकाम पे पहुंचा है उसमें रोल ऑफ चांस नहीं है क्या? ठीक है, तो ये भी एक लिखाएगा। Patriarchy is the least noticed yet the most significant structure of the social inequality 2020। अब देखो, अब जब उनको पूछा, पूछ, वो चाहेंगे ना पूछना कि किसी पर्टिकुलर इनइक्वलिटी के बारे में, तो एग्जैक्टली वो लिख के देंगे। यहाँ पे हमको सोशल इनइक्वलिटी के बारे में ही लिखना है, यहाँ पे पॉलिटिकल इनइक्वलिटी, इन्वायरमेंटल इनइक्वलिटी, उस सब का कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि वो सब अब लिखोगे तो टॉपिक ऐसा है कि अब आपका डिस्ट्रैक्ट हो जाएगा ऐसे। लेकिन ये टॉपिक पढ़ने के साथ ही लोग पेट्रियार्की देखा, बस भावना में बह गए, पेट्रियार्की बहुत खराब है, पेट्रियार्की से ये हो रहा है, पेट्रियार्की से वो हो रहा है, पेट्रियार्की को ठीक करने के लिए ये ये करना चाहिए। एक टॉप, एक कीवर्ड उठाया, लिख दिया, उनको लगेगा कि उसने बहुत अच्छा आंसर लिखा। लेकिन यहाँ पे पूछा क्या जा रहा है कि patriarchy is the least notice yet the most significant structure of social inequality. आपको ये करना पड़ेगा कि किस तरह से पेट्रियार्की जो है लीस्ट नोटिस्ड है और फिर भी सोशल इनइक्वलिटी होते जा रही है। अगर सोशल इक्वलिटी लाना है तो आपको पेट्रियार्की को खत्म करना पड़ेगा। ये सब एस्पेक्ट्स आएगा इसमें, not only patriarchy, right. Then South Indian societies are woven not around the state. इतना पढ़ते ही जो है ना स्टूडेंट, एस्पिरेंट्स लिखने लग जाते हैं। But how South Indian society are woven not around the state but woven around what? Woven around plural culture and plural identity. तो हर एक स्टेंजा, हर एक पैराग्राफ जो आपके आंसर्स में आएंगे उसमें plural culture and plural identity से लिंक होना चाहिए, तभी ये एग्जैक्टली टू द पॉइंट बनेगा ये एसे, नहीं तो कैसे बनेगा? आप कुछ भी लिखोगे उससे थोड़ी चलेगा। So these are the mistakes, समझ में आ रहा है ना? टू इंटायरली जो थीम बन रहा है, जो निकल के आ रहा है ऐसे टॉपिक से, उसके बारे में ही आपको लिखना है। उसके इर्द गिर्द, अगल बगल, चारों तरफ, ऊपर नीचे आप लिखो।
Right. So you have to write like that. तो अभी हमारा जो है ना ये वाला सेशन खत्म हो गया है। अभी आप लोग एक घंटा एक ऐसे लिखोगे, कॉपी कहाँ है आपका, ठीक है। तो एक घंटा आप एक एक ऐसे आपको दिया जा रहा है, ये आप लिखोगे, दस मिनट आप ब्रेन स्टॉर्म कर लो और बाकी फिफ्टी मिनट्स में आप ऐसे लिख लो, राइट। और ऐसे लिखने के बाद उसी ऐसे का डिस्कशन होगा अभी, ठीक है। तो फिर आपको पता चलेगा, और जैसा बताया है ना जिस तरह से वो चीज़ इम्प्लीमेंट करो, ये इम्प्लीमेंट करोगे तो कोई ये जो टॉपर्स हो रहे हैं वो बहुत बड़ा तोप नहीं हो रहे हैं, और किसी ऐसी उनको 140-50 नंबर आ रहा है तो आपसे डिफरेंट नहीं है, आपका नॉलेज लेवल बहुत कम है ऐसा नहीं है, right. So this is the topic which you will have to write. Question paper और ये आपको मिल जाएगा अभी, राइट। इस पे आपको एक घंटे लिखना है, then we will discuss on this कि कैसे इसको हैंडल करना है जो हमने सीखा, ठीक है।